आज हम इस वीडियो में बिहार बोर्ड के class_10th के केमिस्ट्री के चैप्टर 3 धातु एवं अधातु के वीडियो 2 को लेकर आया हूं। इससे पहले मैंने वीडियो फर्स्ट में 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता चुका हूं। अगर वो वीडियो देखना चाहते हैं तो आप हमारे प्ले लिस्ट में जाकर आसानी से देख सकते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन अति ज्वलनशील है? तो जो इसका सही उत्तर है वो ऑप्शन बी है, श्वेत फास्फोरस जो है निम्नलिखित में से सबसे ज़्यादा अति ज्वलनशील है। विद्युत अपघटनी परिष्करण में अशुद्ध धातु को बनाया जाता है, तो जो इसका सही उत्तर है वो ऑप्शन ए है, एनोड को बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सबसे अधिक अभिक्रियाशील धातु है, तो जो इसका सही उत्तर है वो ऑप्शन डी है, पोटेशियम जो है निम्नलिखित में से सबसे अधिक अभिक्रियाशील धातु है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वल्कनीकरण की प्रक्रिया में प्राकृतिक रबर के साथ निम्नलिखित में से क्या मिलाया जाता है? तो जो इसका सही उत्तर है वो ऑप्शन ए है, साधारण गंधक मिलाया जाता है वल्कनीकरण में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1 ग्राम सोना में कितना लंबा तार बनाया जा सकता है? तो जो इसका सही उत्तर है वो ऑप्शन बी है, 2 किलोमीटर लंबा तार बनाया जा सकता है 1 ग्राम सोना में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमरे के ताप पर मरकरी धातु किस अवस्था में पाई जाती है? तो जो इसका सही उत्तर है वो ऑप्शन बी है, द्रव अवस्था में पाई जाती है कमरे के ताप पर मरकरी धातु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यावसायिक स्तर पर एल्युमिनियम धातु का निष्कर्षण किस अयस्क में किया जाता है? तो जो इसका सही उत्तर है वो ऑप्शन बी है, बॉक्साइट अयस्क में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोहे के निष्कर्षण में चूना पत्थर कैल्शियम सिलिकेट एक यौगिक बनाता है, यह यौगिक क्या कहलाता है? तो जो इसका सही उत्तर है वो ऑप्शन डी है, धातु मूल कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी तत्वों के गुण धर्म का दो या दो से अधिक विभिन्न रूपों में प्रस्तुतिकरण तत्वों की क्या कहलाती है? तो जो इसका सही उत्तर है वो ऑप्शन ए है, अपरूपता कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धातुओं की प्रकृति होती है, तो जो इसका सही उत्तर है वो ऑप्शन ए है, विद्युत धनात्मक होती है धातुओं की प्रकृति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोहा एवं इस्पात को जंग से सुरक्षित रखने के लिए उन पर किस धातु की परत चढ़ाई जाती है? तो जो इसका सही उत्तर है वो ऑप्शन डी है, जिंक की परत चढ़ाई जाती है लोहा एवं इस्पात को जंग से सुरक्षित रखने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी रासायनिक यौगिक को गर्म करने पर प्लास्टर ऑफ पेरिस प्राप्त किया जा सकता है, तो जो इसका सही उत्तर है वो ऑप्शन बी है, जिप्सम को गर्म करने पर प्लास्टर ऑफ पेरिस प्राप्त किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभिक्रियाशीलता के इस क्रम में कौन सही है? तो जो सही उत्तर है वो ऑप्शन सी है, M G is greater than A L, A L is greater than Z N और Z N is greater than F E. Next question है, एक्वाजेरिया किस अनुपात में सांद्रा हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एवं सांद्रा नाइट्रिक अम्ल का ताज़ा मिश्रण होता है? तो जो इसका सही उत्तर है वो ऑप्शन सी है, थ्री रेशियो वन में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपने शुद्ध रूप में धातु की सतह होती है, तो जो सही उत्तर है वो ऑप्शन ए है, चमकदार होती है अपने शुद्ध रूप में धातु की सतह।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, धातु का पतले तार के रूप में खींचने की क्षमता को क्या कहते हैं? तो जो सही उत्तर है वो ऑप्शन बी है, तन्यता कहते हैं धातु का पतले तार के रूप में खींचने की क्षमता को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुछ धातुओं को पीट कर पतली चादर बनाया जा सकता है, इस गुण धर्म को क्या कहते हैं? तो जो सही उत्तर है वो ऑप्शन बी है, अधातुवर्धता कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो धातु एक कठोर सतह से टकराने पर आवाज़ उत्पन्न करती है उसे क्या कहते हैं? तो जो इसका सही उत्तर है वो ऑप्शन बी है, ध्वनिक या सोनारस कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे अधिक तन्य धातु कौन है? तो जो इसका सही उत्तर है वो ऑप्शन डी है, सोना जो है सबसे अधिक तन्य धातु है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन अधातु होते हुए भी चमकीला होता है? तो जो सही उत्तर है वो ऑप्शन सी है, आयोडीन जो है निम्नलिखित में से अधातु होते हुए भी चमकीला होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे कठोर प्राकृतिक पदार्थ कौन है? तो जो सही उत्तर है वो ऑप्शन बी है, हीरा जो है सबसे कठोर प्राकृतिक पदार्थ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एल्युमिनियम पर मोटी ऑक्साइड की परत बनाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो जो सही उत्तर है वो ऑप्शन ए है, एथोडीकरण कहते हैं एल्युमिनियम पर मोटी ऑक्साइड की परत बनाने की प्रक्रिया को। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आप हमारे चैनल को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे। Thank you for watching this video. Please like, share and subscribe my channel. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।